Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए कुछ अलग tasty मज़ेदार नया नाश्ता घर की चीज़ों से झटपट से बनाएंगे। इतना आसान है बनाना कि इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको आलू को उबालने की भी ज़रूरत नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं, तो इसमें आलू को उबालने की ज़रूरत नहीं है, तो टाइम की बचत है, गैस की बचत है। और इस रेसिपी की खासियत यह है कि ये जितनी ज़्यादा क्रिस्पी है, चटपटी, उससे ज़्यादा ये हेल्दी है, क्योंकि ये कम तेल में बनने वाली है और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। यहाँ पे देखिए मैंने एक कच्चा आलू लिया है जो मेरा बड़ा है, अगर आपका छोटा है तो आप दो ले सकते हैं। वेट नहीं, आलू हमारा मुश्किल से पचास ग्राम का है। अब हम क्या करेंगे, फटाफट आलू को छील लेंगे। तो जब तक हम आलू को छील लें, आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी किस ज़िले से देख रहे हैं, किस राज्य से देख रहे हैं और कहाँ से देख रहे हैं। और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा ताकि मैं आपको वीडियो में thank you बोल सकूँ। तो चलिए फटाफट आलू को छील लेते हैं और वॉश करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने छीलने के बाद दो से तीन पानी वॉश कर लिया और इस तरीके से पानी में डाल दिया है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ग्रेटर ले लेंगे। यहाँ पे हमने ना बहुत ज़्यादा बड़ा वाला लिया है, ना बहुत ज़्यादा छोटे वाला लिया है, मीडियम छेद वाला लिया है। और इस तरीके से हम आलू को पानी के अंदर ही ग्रेट करेंगे, जिससे क्या होगा, आलू के लच्छे बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा आलू लिया है, आप दो ले सकते हैं। अगर आप आलू नहीं खाते तो आलू को स्किप कर सकते हैं, बिना आलू को भी बना सकते हैं। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो आलू को बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि डायबिटीज़ के मरीज़ के लिए आलू बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। आप इसकी जगह पे पत्ता गोभी या फूल गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको लच्छे दिखा देती हूँ। इस तरीके से हमें पतले पतले से लच्छे मिल गए हैं, जिसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगेगा। अब हम हल्के हल्के हाथों से लच्छों को तीन से चार पानी अच्छे से वॉश करेंगे और इस तरीके से निचोड़ेंगे ताकि जो लच्छे हैं वो टूटे ना हल्के हाथों से। और यहाँ पे जो पानी होगा उसको आपको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, यानी फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे पौधों में डाल सकते हैं। अगर आपके नीचे आंखों के नीचे डार्क सर्कल है तो आप वहाँ पे इसे अप्लाई कर सकते हैं शीशे में भर के। तो दस से पंद्रह दिन तक ये पानी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है अगर आप फ्रिज में रखेंगे। तो चलिए हम तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल जाए। अगर आप स्टार्च नहीं निकालेंगे, ऐसे ही बना देंगे तो नाश्ता कभी भी कुरकुरा और क्रिस्पी नहीं बनेगा। जब आप गरम गरम खाएंगे तब तो कुरकुरा रहेगा, लेकिन जैसे आप ठंडा होने के बाद खाएंगे वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है जब वो नाश्ता गरम गरम खाते हैं तब तो कुरकुरा रहता है, लेकिन ठंडा होने के बाद सॉफ्ट हो जाता है। जिसका कारण ये है कि आप आलू का स्टार्च नहीं निकालते। तो ये जो पीला पानी है जब तक सफ़ेद ना हो जाए तब तक हमें आलू को वॉश करना है। तो चलिए वॉश करके लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लिया है। तो लच्छे हमारे कितने ज़्यादा सफ़ेद हो चुके हैं और इस तरीके से खिले खिले से हैं। अब इसको हम थोड़ा सा साइड में रख देंगे और यहाँ पे हम ले लेंगे एक बड़े साइज का बर्तन और उसके अंदर रखेंगे इस तरीके से छन्ना।
अगर आपके पास ये वाला छन्ना ना हो तो आप इसकी जगह पे कोई भी मलमल का कपड़ा या कॉटन का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे हर किचन में मौजूद सूजी, जिसको रवा बोलते हैं, समीना बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने बारीक वाली ली है। अगर आपके पास मोटी वाली हो तो मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड कर लीजिएगा, बारीक हो जाएगी। वेट नहीं है, मुश्किल से हमारी पचास ग्राम है और नाप में एक कप है। अगर आपके पास इस तरीके से मेज़रमेंट कप नहीं है तो आप घर की कटोरी का इस्तेमाल कर लीजिएगा, लेकिन इस रेसिपी में आप मेज़रमेंट का खास ख्याल रखना। तो जितना हमने सूजी लिया था उसका हमें आधा लेना है बेसन, मोटा महीन जो भी बेसन हो आप ले सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से इस तरीके से छान लेंगे। छानने से क्या होगा कि जो हमारा सूजी और बेसन मिलेगा वो लम्स फ्री मिलेगा। और मार्केट से हम कई बार लेके आते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ होता ज़रूर है, तो छान के इस्तेमाल करने से वो भी नहीं जाता है हमारे नाश्ते में और हमारा नाश्ता अच्छा बनता है। तो देखिए इस तरीके से हम छन्ने से छान लेंगे। अपने नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए हम क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा दो चम्मच। अगर आपको चावल के आटे की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स से कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये मेरा घर का बना चावल का आटा है। अगर आपको चावल का आटा नहीं डालना चाहते तो आप इसकी जगह पे क्या डाल सकते हैं, आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, तो नमक आप जितना खाते हैं उतना डाल सकते हैं। फिर थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास कुटी ना हो तो आप पिसी भी ले सकते हैं। चौथाई चम्मच जीरा लेंगे और चौथाई चम्मच हम लेंगे सौंफ। दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो हमने इसके अंदर बेसन डाला है तो थोड़ा सा हम इसके अंदर हींग डालेंगे, जिससे क्या होगा, बेसन बिल्कुल भी भारी नहीं होगा और हर कोई इसे खा पाएगा। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, जिससे हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा चटपटा बनेगा, हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर, सिर्फ दो से तीन चुटकी। अगर आप ज़्यादा डाल देते तो पीलेपन की जगह पे लालपन आ जाता है, जो नाश्ते को अच्छा लुक नहीं देता है। तो टर्मरिक पाउडर बहुत ही थोड़ा डालना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे एक छोटा चम्मच ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप सरसों का तेल मत लेना, चाहे तो घी और बटर डाल देना अगर आप तेल नहीं खाते हैं तो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको मिलाएंगे।
तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि एक साथ पानी डालने की गलती नहीं करनी है, नहीं तो क्या होगा, हमारा ये घोल पतला हो जाएगा और हमें पतला नहीं चाहिए। तो सूजी और बेसन अच्छे से फूलता है, इसीलिए हम इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिलाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे और आपके हाथ ही नहीं दुखेंगे। तो यहाँ पे आप छान के लेते हैं तो वैसे भी लम्स बहुत ही कम पड़ते हैं, एक दो ही पड़ेंगे, उसको आप इस तरीके से फटाफट हटा लीजिएगा। तो हम इसमें कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो हम इसको दो से तीन मिनट का टाइम देंगे, क्योंकि सूजी हमारी बारीक वाली है और बेसन भी हमारा बारीक वाला है। अगर आपका मोटा वाला है दोनों तो आप इसकी जगह पे पाँच जगह रख लीजिएगा, पाँच मिनट रख लीजिएगा दो मिनट की जगह पे। तो चलिए इसको हम पाँच मिनट रेस्ट करने के बाद आपसे मिलते हैं, तब तक हम दूसरा काम करेंगे। तो हम इसमें कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो हम इसको कम से कम दो से तीन मिनट का टाइम देंगे ताकि सूजी और बेसन अच्छे से फूल जाए और फिर हम इसे यूज़ करेंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं होगा। तो फ्रेंड पाँच मिनट हो चुका है बेसन को रेस्ट पे रखे हुए। ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल अच्छे से सूजी और बेसन फूल गया है, इस तरीके से गाढ़ा हो गया है। अब इसके अंदर हम क्या ऐड करेंगे, अपने आलू के लच्छे। तो यहाँ पे देखिए आलू के लच्छों को मैंने ऐड कर दिया है। फिर इसके बाद हम ये चम्मच हटा देंगे, तो दूसरा चम्मच ले लेंगे ताकि हमें चलाने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए चम्मच को मैंने ले लिया है। अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर, जिसके मैंने बीज और जूस निकाल लिए हैं। टमाटर डालने से ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा जूसी बनेगा। लाल टमाटर लेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। अब इसमें ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे। आप चाहे तो पुदीना भी डाल सकते हैं अगर आपके पास हरा धनिया ना हो। हरा धनिया आपको अच्छे से मोटा-मोटा कट करके डालना है, जिससे लुक बहुत सुंदर आएगा। फिर इसके बाद हम इसमें एक ग्रीन चिली डालेंगे, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा-मोटा कट कर लिया है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं डियर। फिर इसके बाद मैंने लिया है गाजर, जो मैंने एक चम्मच गाजर को ग्रेट करके लिया है। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं हैं, तो आप इस तरीके से नाश्ते में डाल के उन्हें खिला सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है जो वेजिटेबल मैं डाल रही हूँ वही आपको डालना है, जो आपके घर में अवेलेबल हो आप वही डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च, जो हमने इस तरीके से मोटा-मोटा कट कर लिया है। ग्रीन वाला लिया है, आप चाहें तो येलो और रेड वाला भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, अगर खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा, इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा। फिर इसके बाद हम इन्हें एक इंच के अदरक को इस तरीके से मोटा-मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। और अब इसके बाद हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसे सिर्फ आलू से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसके अंदर वेजिटेबल इसलिए डाल दिया ताकि ये नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाए। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल के नाम से ही भागते हैं।
तो कोई कहता है हम शिमला मिर्च नहीं खाएंगे, तो कोई कहता है कि हमें टमाटर नहीं खाना, लेकिन आप जो वेजिटेबल बच्चों को खिलाना चाहते हैं इस नाश्ते में छुपा के खिला देंगे तो वो खुशी खुशी खा लेंगे। तो यहाँ पे अब हम इसको दो मिनट का टाइम देंगे क्योंकि हमने जो सब्जियाँ डाली वो अपना पानी छोड़ दे। यहाँ पे देखिए आलू को मैंने छील लिया है। छीलने के बाद हमने ले लिया है ग्रेटर। यहाँ पे देखिए मैंने बहुत ज़्यादा मोटा वाला नहीं लिया है, ना बहुत ज़्यादा पतला वाला, मीडियम वाला लिया है। और अब हम इसको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को इस रेसिपी में ग्रेट करके लेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। अगर अगर आपके पास ग्रेटर ना हो तो आप मैश करके भी ले सकते हैं, लेकिन मैश करके लें तो ख्याल रखें कि मोटे मोटे जितने भी हो उसको हटा दीजिए गुठलियों को, और इस तरीके से लेंगे तो रेसिपी का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये जो मोटा मोटा है इसको हम निकाल लेंगे, जो बच जाता है इसको हम सब्जी में इस्तेमाल कर लेंगे। तो चलिए फटाफट दूसरा आलू भी ग्रेट कर लेते हैं। तो आलू की ये रेसिपी नहीं है, ये रेसिपी बहुत ज़्यादा हेल्दी है और खाने में जितनी ज़्यादा tasty है बनाने में उससे ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे देखिए दोनों आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। जितनी भी मोटी मोटी गुठलियाँ थी उनको साइड में कर दिया है। अब एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे, उसके अंदर इसको ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लिया, इसके अंदर अपने ग्रेट किए हुए आलू को डाल देंगे। और अब इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक इंच का अदरक लिया जिसको इस तरीके से मोटा मोटा कर लिया और छिलके के साथ ही कट किया है, छिलका नहीं निकाला है, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है तो निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, तो जितना नमक आप खाते हैं उतना डाल सकते हैं। फिर इसके बाद इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है, सिर्फ चौथाई चम्मच डालनी है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च हाफ टी स्पून तक, जिससे बहुत ही सुंदर सा कलर आएगा। अगर आपके पास कुटा ना हो तो आप पिसा भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। चौथाई चम्मच जीरा, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। फिर हम नाश्ते में डालेंगे सौंफ, जो पेट को ठंडा रखती है और नाश्ते को tasty बनाती है। और अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी, वो है एक चुटकी हींग, जो खाने को tasty बनाने के साथ साथ आपको बहुत ही अच्छा सा रिलीफ देती है पेट पे, गैस वगैरह नहीं बनने देती है। अब नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर, जिसको मैंने हल्का सा तावे पे ड्राई रोस्ट करके डाला है, ऑयल में नहीं भुना है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे एक ग्रीन चिली, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा, इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा।
अब इसमें हम डालेंगे कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च, जो हमने एक मीडियम साइज़ के शिमला मिर्च को ग्रीन वाली को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। आप चाहे तो येलो और रेड वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच गाजर, जिसको मैंने इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं तो आप इसमें नाश्ते में ऐड करके उनको खिला सकते हैं, उनको पता भी नहीं चलेगा, वो खा भी लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे लास्ट में ढेर सारा हरा धनिया, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास हरा धनिया ना हो। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, हाफ़ टी स्पून तक। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं और घी और बटर भी ले सकते हैं। और सारी चीज़ों को हम हाथ से मिलाएंगे। यहाँ पे आपको हाथ ही से काम करना है, हाथ से फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से समा जाते हैं। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि आपको अच्छे से मिलाना है ताकि सारा फ्लेवर आलू के अंदर समा जाए। यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिलाने के बाद अब आप इसको चख लीजिए, अगर आपको कुछ भी कम ज़्यादा लगे तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि आप बाद में नहीं ऐड कर पाएंगे। तो मैंने चख लिया है, परफेक्ट है, बहुत ही चटपटा सा बन चुका है हमारा मसाला। अब हम इस मसाले को दो मिनट का टाइम देंगे ताकि सारे फ्लेवर इसके अंदर समा जाए और दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं, तब तक दूसरा काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, हर किचन में मौजूद गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं, चपाती बनाते हैं। यहाँ पे इस रेसिपी में आपको मेजरमेंट का खास ख्याल रखना है। जो भी कप लीजिए या कटोरी लीजिए, मेजरमेंट करके इस रेसिपी में इस्तेमाल कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने मेजरमेंट वाला कप लिया। अगर आपके पास ये वाला कप ना हो तो आप सिंपल सी कटोरी ले सकते हैं, जो आपके किचन में आपको आसानी से मिल जाती है। वेट नहीं आटा एक सौ पचास ग्राम है, नाप में एक कप है। अब आटे को हम अच्छे से छान के इसके अंदर डाल देंगे। और अब नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसके अंदर क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे सूजी। तो यहाँ पे देखिए मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मोटी वाली है तो मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर दीजिएगा, बारीक हो जाएगी। सूजी हमें कितनी डालनी है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए मेरा छोटा चम्मच है तो मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। अगर आपका बड़ा चम्मच है तो आपको सिर्फ एक चम्मच डालना है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पे गया मेरा थोड़ा सा नमक। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, जिसको मैंने तावे पे हल्का सा भून लिया है। अगर आपके पास ना हो तो आप इसकी जगह पे धनिया भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी अजवाइन एक चुटकी, और इसको अच्छे से मसल कर डालेंगे। इससे अजवाइन का जो टेस्ट है बिल्कुल अच्छे से निकल कर आता है। तो अजवाइन आपको ज़रूर डालनी है। फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो आप घी और बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऑयल डालेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, सरसों का तेल मत लेना। तो यहाँ पे मेरा एक कप आटा था तो मैं इसमें दो छोटा चम्मच ऑयल डालूंगी। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल मत डालना। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे हल्के हल्के हाथों से, ताकि जो हमारा ऑयल है और जो हमने नमक वगैरह अजवाइन डाला है वो सारा आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस तरीके से मुट्ठी बांध के देखेंगे, अगर मुट्ठी बांधने पे बन रहा है तो समझ जाइए परफेक्ट है। अगर नहीं बन रहा है तो आपको थोड़ा सा ऑयल और डालना है। देखिए मेरे मेजरमेंट के हिसाब से काम करेंगे तो परफेक्ट बंधेगा। ये देखिए अब यहाँ पे हम ले लेंगे रूम टेम्परेचर का पानी, ना ठंडा ना गर्म, थोड़ा सा पानी डाल के इसका आटा लगाएंगे।
यहाँ पे हमें ख्याल ये रखना है कि थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही आटा लगाना है, क्योंकि आटा हमें सॉफ्ट नहीं लगाना है और ना पत्थर जैसा हार्ड लगाना है। अभी हम आपको बता देंगे कि इतना आटा लगाने में हमें कितना पानी यूज़ हुआ है। तो अच्छे से हल्के हल्के हाथ से मसलते हुए लगाना है। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है, इसको हमें टाइट हाथों से आटा नहीं लगाना है, नहीं तो आटा रबड़ जैसा हो जाएगा और नाश्ता हमारा कुरकुरा और क्रिस्पी नहीं बनेगा और ना ही अंदर से सॉफ्ट बनेगा। तो बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है, जब वो नाश्ता गरम गरम खाते हैं तब तो वो कुरकुरा रहता है, लेकिन छोड़ देते हैं, एक घंटे बाद खाते हैं तो वो सॉफ्ट हो जाता है। उसका कारण ये है कि आप आटा बहुत टाइट हाथों से लगा देते हैं, जिसकी वजह से आटा बहुत ज़्यादा रबर जैसा टाइट हो जाता है और उसका नाश्ता बाद में सॉफ्ट हो जाता है। तो आटा कभी भी लगाइए नाश्ते के लिए तो हल्का सा सॉफ्ट आटे से लगाइए। तो यहाँ पे देखिए आटा लगा लिया है मैंने अच्छे से। आटा ना बहुत ज़्यादा हार्ड है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और इतना आटा लगाने मुझे एक गिलास पानी में तीन हिस्सा इस्तेमाल हो गया और एक हिस्सा हमारा बच गया है। अब इस आटे को हम नॉर्मल आटे की तरह गूंदेंगे नहीं, हम इसको पाँच मिनट का टाइम देंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर सकते हैं। तो चलिए, मुझे तो जल्दी नहीं है, तब तक मैं दूसरा काम करूँगी, इसे साइड में रख दूँगी, आटा हमारा अच्छे से फूल जाएगा तब तक। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए एक बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे बेसन, जो वेट में मुश्किल से पचास ग्राम है, नाप में एक छोटा कटोरी है, मोटा महीन जो भी बेसन हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको बेसन को छान के लेना है। और अब नाश्ते को कुरकुरा और क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे चार चम्मच सूजी बारीक वाली। अगर आपके पास सूजी ना हो तो आप इसकी जगह पे चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे बारीक वाली ही लेना है। आप इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच अजवाइन, क्योंकि हमने इसके अंदर बेसन का इस्तेमाल किया है। तो अजवाइन डालने से क्या होता है, बेसन बिल्कुल भी भारी नहीं लगता है खाने में। और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच सफ़ेद तिल डाला है, जिससे नाश्ते का बहुत ही खूबसूरत सा लुक आएगा। अगर आपके पास ना हो तो आप इसकी जगह पे मगरैल भी डाल सकते हैं, जिसको कलौंजी बोलते हैं, या काले तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे, जिससे हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा चटपटा बनेगा। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं, या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च, ताकि हमारा नाश्ता देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगे। और एक चुटकी हम इसमें डालेंगे हींग। हींग ज़रूर डालिएगा। अब खूबसूरत सा कलर आ जाए उसके लिए हम डालेंगे देसी हल्दी। तो यहाँ पे चाहे तो आप फूड कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम डालेंगे अपनी देसी हल्दी, जो खून को बहुत ज़्यादा साफ़ करती है और हेल्दी होती है। और अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे ज़ीरा, चौथाई चम्मच तक। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो हम सिर्फ आधा चम्मच ऑयल डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे।
और अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी। तो यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम मिलाते हुए इसका बैटर बनाएंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि एक साथ पानी नहीं डालना है, नहीं तो क्या होता है गुठलियाँ पड़ जाती हैं और अगर लम्स पड़ गए एक बार तो आपको हटाने में टाइम भी बर्बाद होगा और अच्छा सा टेक्सचर भी नहीं आता है बैटर का। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिला लिया है और अभी तक हमने इसके अंदर नमक नहीं ऐड किया, तो अब इसमें हम दो चुटकी नमक डाल देंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना खाते हैं उतना डाल सकते हैं। और अब इसके बाद हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा इसके अंदर सूजी है, तो सूजी जब फूलेगी तो बैटर अपने आप गाढ़ा हो जाएगा, तो इसीलिए हम शुरुआत में इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे। और अभी हम आपको बताएंगे कि इतना बैटर लगाने में हमें कितना पानी इस्तेमाल हुआ है। तो थोड़ा सा और डाल देंगे और इस तरीके से हमारा बैटर रेडी हो चुका है। जो अभी आपको लिक्विड लग रहा होगा, यानी हल्का सा गीला गीला सा लग रहा होगा, पतला लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही सूजी फूल जाएगी ये थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। तो हमारा बैटर था अच्छे से फूल गया है और इस तरीके से गाढ़ा हो चुका है। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। इस तरीके से चम्मच में लगाइए और उल्टा कर लीजिए और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कीजिए। अगर लाइन आपस में चिपक नहीं रही तो समझ जाइए आपका बैटर परफेक्ट है। अगर चिपक रही है तो आपको थोड़ा सा बेसन और डाल देना है, क्योंकि हमें पतला बैटर नहीं चाहिए, इस तरीके से थिक चाहिए। तो यहाँ पे देखिए आलू का जो मसाला था बिल्कुल अच्छे से हो गया है रेडी। आटा देखिए अच्छे से फूल गया है और इस तरीके से हमारा जो सूजी था उसकी वजह से ये आटा हल्का सा टाइट हो गया है। तो अब इसको हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, एक से दो बूंद, और इस तरीके से डाल के अच्छे से चिकना करेंगे ताकि आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाए। यहाँ पे देखिए हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। इस तरीके से आप आटे की प्रिपरेशन रात में भी करके रख सकते हैं। अगर आपके पास गुंथा वाला आटा है तो आप उससे भी बना सकते हैं। बस आप उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिएगा। अब हम चकला ले लेंगे जिसमें हम रोटी बेलते हैं और यहाँ पे हम अपने बैटर को किनारे रख देंगे और अब हम काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम सबसे पहले आधा आटा ले लेंगे अलग और उसको हम अच्छे से मस लेंगे 10 से 15 सेकंड और इसकी लोई रेडी कर लेंगे। ये देखिए आटा हमारा कितने अच्छे से सॉफ्ट सा है। और अब हम थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे ताकि ये बिल्कुल भी चिपके ना चकले पे, और इसके ऊपर भी डाल देंगे। और अब हम इसको इस तरीके से वापस से गोल करेंगे और यहाँ पे हम इसको चपटा कर लेंगे और थोड़ा सा वापस से सूखा आटा डालेंगे इसके ऊपर और बाकी आटे को हम कवर करके साइड में रख देंगे ताकि आटा हमारा बिल्कुल भी ऊपर से जो उसकी परत है वो हार्ड ना हो। और अब हम इसे बेलन से बेलेंगे। तो जैसे हम रोटी के लिए आटा बेलते हैं, सॉरी रोटी के लिए जैसे हम बेलते हैं चपाती के लिए, उससे हल्की सी इसकी थिकनेस मोटी रखनी है। तो चलिए इसको फटाफट बेल लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको बेल लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, इसको मैंने बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेला है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, रोटी से हल्का सा मोटा रखा है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है आपको, इस बात का ख्याल रखना है। यहाँ पे हम धारदार कटोरी ले रहे हैं, आप चाहें तो ग्लास भी ले सकते हैं या फिर कटर भी ले सकते हैं। तो कटोरी तो हर किचन में होती है, तो इसलिए देखिए इस तरीके से हम इसको कट करेंगे। तो यहाँ पर आप एक बार में बहुत सारा बना पाएंगे नाश्ता फटाफट कम टाइम में। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको कट कर लेंगे और जो आटा हमारा निकलेगा वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा, उसको हम फिर से इस्तेमाल कर लेंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो आलू वाला मसाला था उसको हम ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू वाला मसाला बिल्कुल अच्छे से फ्लेवर को इसके अंदर संभाल लिया है। अब यहाँ पे हम इस तरीके से लेने के बाद इसको यहाँ पे साइड में रखेंगे, पहले इस पे रख देते हैं। ये देखिए मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ। और इस तरीके से हम एक साइड में रखेंगे और एक साइड को हम ऐसे ही खाली रख देंगे। तो आलू का मसाला आप अच्छे से रखेंगे तभी आपको खाने का मज़ा आएगा। और इस तरीके से हम इसको पलट देंगे। ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी है। तो देखिए आलू का मसाला कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से आप इसको बना के हवाबंद डिब्बे में भर के रख भी सकते हैं। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है, आलू का मसाला अच्छे से भरेंगे तभी अच्छा टेस्ट आएगा, कंजूसी मत कीजिएगा। और आप इसमें और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आप इसमें पत्ता गोभी ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें मटर भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे गुजिया में आप इसको बंद करते हैं, लेकिन इस रेसिपी में हम इसको बंद नहीं करेंगे, तब भी स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी और मसाला हमारा बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगा, लेकिन अंदर तक अच्छे से कुक होगा और नाश्ता कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। कैसे, उसके लिए आप वीडियो के साथ बने रहिए। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमारे तीन रेडी हो चुके हैं। अब बाकी भी रेडी कर लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए एक कप गेहूं के आटे में कितना ढेर सारा बनकर रेडी हो चुका है। यहाँ पे मेरा पहला बैच इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया, बाकी मैंने हवा बंद डिब्बे में भर के रख दिया है, बाद में बनाऊंगी। तो बहुत ही कम सामान में आप ढेर सारा नाश्ता बना सकते हैं। एकदम से आपके यहाँ मेहमान आ जाए और आपको समोसा और कचौड़ी मंगाने का टाइम ना मिले या फिर आपके घर में कोई हो ना, तो आप इस रेसिपी को बना के मेहमानों का दिल जीत सकते हैं। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने बैटर को ले लिया है, इसको हम लास्ट बार फेंट लेंगे और इस तरीके से हम इसके अंदर डालेंगे और इसको एक से दो बार कोट कर लेंगे और इस तरीके से फोक वाले चम्मच से एक्स्ट्रा बैटर निकल जाएगा। अब इसको हम ऑयल में डालेंगे। तो चलिए चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ।
तो फ्रेंड आ गए हैं गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। यहाँ पे तेल को मैंने बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से चेक करेंगे, हथेली को ऊपर रखेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब एक बार तेल गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इस नाश्ते को बनाएंगे। यहाँ पर आपको ख्याल ये रखना है कि इसे हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है, नहीं तो ऊपर से तो कलर पकड़ लेगा लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा और कुरकुरा नहीं बनेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे तो ये ऑयली बनेगा, इसीलिए मीडियम फ्लेम पे डालना है इस तरीके से। जैसे मैं बना रही हूँ सेम उसी तरीके से बनाइएगा। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप इसे पाँच से दस मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो कुछ लोग बोलेंगे कि आपकी रेसिपी तो पाँच से दस मिनट की नहीं है। तो फ्रेंड डियर, मुझे आपको बताना पड़ता है, आपको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि हम ले रहे हैं बेसन, हम ले रहे हैं सूजी, तो आप कम टाइम में बना पाएंगे। तो जब आप कैमरे में कुछ शूट करते हैं तो आपको डिटेल देनी पड़ती है, इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो रेसिपी को केयरफुली देखा कीजिए, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन रेसिपी आपकी जो मैं शेयर करती हूँ वो बेस्ट होती है। और आप इसे एक बार तैयार करेंगे तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। अगर आप एक बार में बहुत सारा डाल देते हैं तो क्या होता है, जब आप इसको पलटेंगे तो ये आपस में चिपक जाएंगे। अगर आपकी कढ़ाई बड़ी है तो आप इसमें कम से कम सात से आठ डाल सकते हैं। मेरी इतनी बड़ी नहीं है तो मैंने पाँच डाला है। अब इसको मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकने देंगे और दो मिनट के बाद इसको टर्न करेंगे। उससे पहले आपको इसे टच करने की गलती नहीं करनी है। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको हम इस तरीके से नाइफ से टर्न कर देंगे। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है, बहुत ही मज़े की बनती है। और आप एक बार बनाएंगे तो इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि आपको इसको हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है। और दूसरी बात आपको ख्याल ये रखना है कि इसे डालते ही तुरंत पलटने की गलती नहीं करनी है। तो इस तरीके से देखिए मैंने पलट दिया है। अब इसे दूसरे साइड भी दो मिनट बनाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसके सामने समोसा, कचौड़ी और बाहर के स्नैक्स को भूल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से भी पकते हुए। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुके हैं। चार मिनट नहीं, बिल्कुल अच्छे से रेडी हो जाते हैं। अब इसको हम फटाफट निकाल लेंगे। तो यहाँ पे निकालने के लिए इस तरीके से छन्ने का इस्तेमाल करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस इसी में चला जाए। देख लीजिए कितने ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहे हैं, खाने में ज़्यादा मज़ेदार है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि घर की चीज़ों और घर के तेल से बने हैं। दोबारा बनाने के लिए हमें तेल को फिर से ऐसे से गर्म कर लेना है। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो सेम पहले वाले की तरह हम अपना बाकी भी बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तेल गर्म हो चुका है, इस तरीके से डाल देंगे। तो चलिए फटाफट सारे बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं डियर। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जग कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में से ज़रा क्रिस्पी है। चलिए आपको दिखा देते हैं कितने ज़रा क्रिस्पी बने हैं।
ये देखिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते। इस तरीके से देखिए हथेली पर प्रेस कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ऑयल नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने इसके अंदर जो सूजी डाली थी वो ऑयली होने से इसे बचाती है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होने के साथ साथ अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। ये देखिए कितने आराम से टूट रहे हैं और स्टफिंग देखिए कितने बराबर से फिल है। और इसे मैंने सर्व किया है ये वाली चटनी के साथ। फ्रेंड अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं। स्टफिंग आप जितने अच्छे से भरेंगे उतना ही मज़ा आएगा। तो अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ये मेरा घर का बना है, मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
साइड में रख देते हैं और दूसरी रेसिपी बना लेते हैं। दोनों ही रेसिपियाँ बहुत ही ज़्यादा कमाल की हैं, tasty होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं और किचन की बेसिक चीज़ों के साथ बन जाती हैं। तो फ्रेंड, अगर आपको रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी मेहनत को एक लाइक ज़रूर देना, क्योंकि आपका लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है नई रेसिपी बनाने के लिए। तो चलिए फटाफट दूसरी रेसिपी बना लेते हैं डियर।
जो हमने इसके अंदर डाली थी उसने जितना पानी छोड़ना था छोड़ दिया है और इस तरीके से देखिए हल्का सा ये हो गया है, लेकिन मुझे अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसको मैं हल्का सा वापस से मिला लूँगी। यहाँ पे देखिए सब्जियाँ हमारी बिल्कुल अच्छे से मिल गई हैं, सारा फ्लेवर आपस में समा गया है और जो मसाले हमने डाले थे वो भी इसके अंदर हो गए हैं। यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मैंने गाढ़ा नहीं रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए पैन को मैंने गरम कर लिया है। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, सिर्फ एक छोटा चम्मच। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे ज़ीरा, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे राई। राई होती है बारीक वाली, सरसों होती है मोटी वाली। राई डालने से पहले हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे क्योंकि राई बहुत जल्दी उछलती है। अब इस तरीके से अपना मिश्रण डाल देंगे सारा का सारा। और मिश्रण डालने के बाद अब हम चम्मच का इस्तेमाल करेंगे और चम्मच से हम इसको अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसको पकाने में बहुत ही कम टाइम का यूज़ होगा, क्योंकि हमारा जो बैटर होता है सूजी और बेसन का, ये बहुत जल्दी कुक होता है। इसीलिए जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा और कंटिन्यू चलाते हुए इसे पकाइएगा। आप देखेंगे जब हमने शुरुआत में डाला था तो ये थोड़ा सा गाढ़ा था, सॉरी लिक्विड था। अब ये 10 सेकंड के बाद ही गाढ़ा होना शुरू हो गया है। यहाँ पे हमें इसको सिर्फ 50% तक पकाना है, पूरा 100% तक नहीं पकाना है। तो यहाँ पे मैं लकड़ी वाला चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे क्या होगा हमारी वेजिटेबल टूटेंगी नहीं। अगर आपके पास लकड़ी वाला चम्मच ना हो तो आप इसकी जगह पे कोई भी हल्का चम्मच ले सकते हैं, छोटा चम्मच, जिससे आप इसको चलाएंगे तो लच्छे आलू के टूटेंगे नहीं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। मुश्किल से 1 से 2 मिनट का टाइम लगेगा, तो इसीलिए कंटिन्यू चलाते हुए इसे पकाइए। और जो बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए ताकि ये जले ना नीचे से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है और इस तरीके से ये जब सिमटने लगे, बिल्कुल अच्छे से इकट्ठा होने लगे, तो समझ जाइए ये कुक होना शुरू हो गया है। तो टोटल इसको बनाने में 3 से 4 मिनट का टाइम लगेगा।
क्योंकि बेसन और सूजी बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। अगर आपने हलवा बनाया होगा तो आपको पता होगा कि हलवा मुश्किल से पाँच मिनट में बन जाता है। ये देखिए, अगर आपको सूजी के हलवे की रेसिपी चाहिए जिसे हम एक बर्तन में बनाएं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मैं बिना आपको चाशनी बनाए सूजी का बिल्कुल दानेदार हलवा बना के दिखाऊंगी, जिसे आप किसी मेहमान को खिलाएंगे तो मेहमान आपसे रेसिपी पूछे बिना नहीं जाएंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से हमारा पूरा मिश्रण हो गया है रेडी। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका भी बताऊंगी, कैसे आपको चेक करना है कि ये कुक हुआ है या नहीं पचास परसेंट। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा जल रहा है, थोड़ा सा ले लीजिए, जल रहा है आराम से लीजिए और इस तरीके से गोला बनाइए। अगर गोले में क्रैक नहीं आ रहे तो समझ जाइए हो गया है। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल अच्छे से पैन छोड़ने लगा, इस तरीके से इकट्ठा हो गया। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। इस तरीके से आपको लेना है थोड़ा सा मिश्रण और इसका गोला बनाना है। और गोला अगर बिल्कुल अच्छे से स्मूथ सा बनना है, उसमें क्रैक नहीं आ रहे तो समझ जाइए कुक हो गया है। अगर गोले में क्रैक आ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा और पकाना है। तो ये हो गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल के हल्का सा ठंडा करने के बाद इस्तेमाल करेंगे। काफ़ी ज़्यादा जल रहा है, अगर अभी इस्तेमाल करेंगे तो आपके हाथ जल जाएंगे। तो चलिए इसको ठंडा करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छू पा रहे हैं, हल्का सा गुनगुना है। थोड़ा सा अपनी हथेलियों पे ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना, और इस तरीके से हम इसको 10 से 15 सेकंड मस लेंगे। मसलने से दो फ़ायदे होंगे, एक तो ये बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाएगा और दूसरा हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे शेप का बनेगा, शेप बहुत ही प्यारा आएगा। और तीसरा फ़ायदा ये है कि नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। तो हल्का सा जब गर्म होगा तभी आप इसको मसलेंगे, तभी सारा जो मिश्रण है आपस में अच्छे से सिमट जाएगा। अगर ठंडा होने के बाद मसलेंगे तो वो बिखरावपन जरूर आएगा क्योंकि इसके अंदर सूजी है। तो यहाँ पे देखिए 10 से 15 सेकंड अच्छे से मसल लिया है। बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है जब वो नाश्ता बनाते हैं तब गरम गरम खाते हैं तब तक कुरकुरा रहता है, लेकिन जैसे ठंडा हो जाता है सॉफ्ट हो जाता है, जिसका कारण ये है कि आप इसको मसलते नहीं हैं। तो थोड़ा सा हथेली पे ऑयल लगा लेंगे। आप, आप इसे किसी भी शेप का बना सकते हैं। देखिए आप इसको इस तरीके से गोल बना सकते हैं, आप इस तरीके से इसको फोर एंगल में कर सकते हैं, या फिर आप इसको इस तरीके से भी बना सकते हैं, कटलेट के शेप दे सकते हैं। तो मैं कैसे बनाऊंगी, मेरा फेवरेट शेप कौन सा है वो मैं आपको बताऊंगी। तो नींबू के आकार का मिश्रण लेंगे और इसको पहले हम इस तरीके से गोल कर लेंगे। फिर गोल करने के बाद इस तरीके से हल्का सा प्रेशर देते हुए चपटा कर लेंगे और चपटा करने के बाद इसको हम इस तरीके से साइडों से हल्का हल्का सा इस तरीके से शेप दे देंगे परफेक्ट। अब हम फिंगर वाली उंगली को इसके अंदर इस तरीके से करेंगे और इसको हम इस तरीके से वड़े का शेप देंगे। ये देखिए कितना सुंदर सा शेप आ गया है। तो ज़रूरी नहीं कि आप इसे ऐसे ही बनाएं, आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो चलिए दूसरा भी बना के दिखा देते हैं। इस तरीके से आपको गोला बनाना है। गोला जब बन जाए तो उसको चपटा कर लीजिए और चपटा करने के बाद हल्का हल्का सा इस तरीके से गोल घुमा लीजिए, जिससे क्या होगा परफेक्ट शेप आ जाएगा।
और फिर इसके बाद आपको सबसे छोटी वाली उंगली इसके अंदर प्रेस करनी है इस तरीके से, और यहाँ पे पीछे से भी कर लीजिएगा ताकि दोनों तरफ से बढ़िया सा शेप आ जाए। ये देखिए कितना प्यारा सा बन गया है। तो दो मैंने रेडी कर लिए हैं, इसी तरीके से मैं बाकी बनाऊंगी। आप इस तरीके से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं, पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। फटाफट निकालिए और पाँच मिनट में इसको बना के फैमिली वालों को दे दीजिए। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने बना लिए हैं, देख लीजिए कितने ज़्यादा देखने में क्यूट लग रहे हैं। आप इस तरीके से बना के इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं। यहाँ पे तेल को हमें बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। यहाँ पे ख्याल ये रखना है जब तेल एक बार गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस नाश्ते को मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, क्योंकि ये सूजी का नाश्ता है, अगर हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो फट जाएगा, फिर आप लोग बोलेंगे कि फट गया सारा बना नहीं। तो जो टिप एंड ट्रिक देते हैं उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इस तरीके से चेक करेंगे, हथेली को ऊपर रखेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब एक बार तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से अपने नाश्ते को डालेंगे। यहाँ पे दूसरी टिप ये है कि डालते ही तुरंत इसको चलाने की गलती नहीं करनी है, इसको आपको पकने देना है दो मिनट के लिए, फिर उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे पकाते हैं तो ये ऑयली बनते हैं, और अगर हाई फ्लेम पे पकाते हैं तो ऊपर से तो कुरकुरा हो जाएगा लेकिन अंदर से खस्ता नहीं बनेगा। इसीलिए इसे मीडियम फ्लेम पे बनाना है और एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे और आप इसके सामने समोसा कचौड़ी को भूल जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, लाइट वेट है, क्योंकि ये सूजी और बेसन से बना है। तो चलिए दो मिनट के बाद आपको दिखाते हैं इसको हम कैसे पलटना है। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको पलटने के लिए हम या फिर नाइफ़ ले लेंगे या फिर चम्मच का पीछे वाला भाग लेंगे और इस तरीके से इसको टर्न करेंगे, क्योंकि एक साइड अभी ये सॉफ्ट है। अगर आप इसको भारी चीज़ से चला देते हैं तो टूटने का डर है। ये देखिए कितना प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है एक साइड में। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगता है, क्योंकि सूजी और बेसन अच्छे से कुक हुआ है, यानी हमने पका के डाला है। और दूसरी बात, जो हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है उससे ये कुरकुरा होने के साथ साथ बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है। चावल का जो आटा होता है वो इसके अंदर ऑयल जाने से रोकता है और ये लंबे समय तक क्रिस्पी और कुरकुरा रहता है। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो, आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है, दूसरे साइड से बिल्कुल अच्छे से डन हो गए। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है। यहाँ पे अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसको 10 सेकंड अलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे, क्योंकि अंदर से कुक हो चुके हैं। देख सकते हैं इसका रिजल्ट कितना अच्छा आया है। अगर आप बाहर से समोसा मंगाते हैं तो वो महंगे भी पड़ते हैं और समोसा खाने के बाद आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है, क्योंकि ये मैदे से बना है। तो समोसे को भूल जाइए, कचौड़ी को भूल जाइए, इस नाश्ते को ट्राई कीजिए, आप इसके दीवाने हो जाएंगे। देख लीजिए कितना प्यारा सा कलर आया है। अब यहाँ पे हम इस तरीके से ऑयल को निकाल लेंगे ताकि जो छन्ने में रखेंगे ऑयल निकल जाएगा। फिर इस तरीके से हम इसको प्लेट में डाल लेंगे। ये देखिए दोबारा बनाने के लिए हमें तेल को फिर से अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक आपका तेल गर्म नहीं होगा आपको नहीं डालना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम अपना बाकी बचा भी नाश्ता बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा तेल मीडियम फ्लेम पे ही है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाया है। तो चलिए इसको बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। यहाँ पे देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जग कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना मज़ेदार बना है, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। यहाँ पे देखिए आलू के लच्छे कितने अच्छे से दिख रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा मुंह में मेल्ट होने वाला नाश्ता बना है। बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इस चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही लेवल का है। आप एक बार इस नाश्ते को इस चटनी के साथ एंजॉय कर लेंगे तो जब भी नाश्ता बनाएंगे चटनी ज़रूर बनाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये मेरा घर का बना केचप है और ये बहुत ही आसान तरीके से आप बना के पूरे साल स्टोर कर सकते हैं। बच्चों को केचप के साथ बहुत ज़्यादा पसंद होता है तो आप उन्हें केचप के साथ दे सकते हैं। अगर आप एंजॉय कर रहे हैं तो इस चटनी के साथ एंजॉय कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर है और 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी चटनी ख़राब नहीं होती है। तो फ्रेंड ये देखिए नाश्ता जितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है उससे ज़्यादा देखिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं बना है। इस तरीके से हथेली में प्रेस कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ऑयल नहीं नज़र आ रहा है क्योंकि हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। इस कुरकुरे से नाश्ते को आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे रेसिपी या चटनी तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक जरूर दीजिएगा और मेरी मेहनत को सफल करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye and take care.